युगल बिहारी सिंह जी मध्य प्रदेश से हैं। राधे राधे गुरुजी, माला रुद्राक्ष की या तुलसी की उसको छिपाकर जपना चाहिए कि खुले में? कुछ लोग कहते हैं कि माला को छुपाकर जपना चाहिए, कृपया सही मार्गदर्शन करें। तो प्रायः चाहे तुलसी की माला हो या रुद्राक्ष की माला हो, हर एक माला को छुपा करके ही जप करना चाहिए। मानी या तो गौमुखी में या माला झोली, एक माला झोली होती है, एक गौमुखी होती है। प्रायः लोग एक ही मान लेते हैं, अलग अलग हैं। गौमुखी वो होती है जो ऐसे जाकर के एल शेप में होती है, और माला झोली माने आजकल प्रायः जो लोग रखते हैं वो माला झोली है। तो आप माला झोली में चाहे गौमुखी में जैसे भी हो, माला को छुपा कर रखें, माला दिखना नहीं चाहिए, क्योंकि भजन हमेशा गुप्त रहना चाहिए। हमारा भजन, हमारा साधन, आप प्रयास करिए, आप जो भी पूजा करते हैं, साधना करते हैं, वो प्रायः गुप्त रहे। अपनी साधना, अपने अनुभव पूजा के ज्यादातर लोगों से शेयर मत करिए, छुपा के रखिए। पाप बन जाए तो सबको कह दीजिए ताकि वो बढ़ जाए, और पुण्य बन जाए तो छुपा के रखिए, जैसे हम धन को छुपा के रखते हैं, क्योंकि पुण्य हमारी पूंजी है, उसको छुपा के रखना है जी।